हाँ जी, क्या हाल है आप सभी के? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। कहीं this is CA Prabhjot Singh और मैं आपका Prabhjot Singh Classes में बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। सो, आज हमारा CA INTER Nov 2023 का EIS-SM का एग्ज़ाम यहाँ पे हो चुका है। अब यहाँ पे इसका क्विक रिव्यू करने से पहले ना मैं आपको इसके रिगार्डिंग में बहुत अच्छी चीज़ बताना चाहता हूँ, इसको अच्छे से सुनना, ठीक है ना। देखो सर, अब यहाँ पे जो हमारा एग्ज़ाम हुआ है आज नवंबर 2023 का, हमारे CA INTER EIS-SM का, ठीक है ना। इसके रिगार्डिंग में हमने अपने WhatsApp के चैनल पे, हमने रिसेंटली अपना सर WhatsApp पे चैनल बनाया है नया। उस WhatsApp के चैनल पे हमने ये जो आज एग्ज़ाम हुआ है इसके रिगार्डिंग में ना एक स्पेशल टिप शेयर की थी, ठीक है ना। तो जो हमने वहाँ पे टिप में बताया था आज के एग्ज़ाम में बिल्कुल वैसा ही हुआ है और इसका स्क्रीनशॉट मैं यहाँ पे लेके आया हूँ, मैं आपको यहाँ पे ये चीज़ क्रॉस चेक भी करवा देता हूँ, ठीक है ना। तो जो हमने बताया था एग्ज़ाम में बिल्कुल वही चीज़ हुई है। सो ये रहा सर इसका स्क्रीनशॉट, आप यहाँ पे देख सकते हैं। ये हमारा सर WhatsApp का चैनल है और ये यहाँ पे येस्टरडे को हमने स्पेशल टिप यहाँ पे प्रोवाइड किया था, ठीक है ना। आप यहाँ पे देख सकते हैं मैंने क्या बताया था। मैंने कहा था ये तीन चैप्टर जो हैं इसको अच्छे से करके जाना। कौन कौन से चैप्टर हैं ये हमारे पास ना एसएम के चैप्टर हैं, ठीक है ना। कौन कौन से हैं? Corporate level strategies, business level strategies, functional level strategies. मैंने कहा था ये तीनों के तीनों चैप्टर अच्छे से करके जाना। इन तीनों चैप्टर में से मिनिमम हमारे पास एट टू नाइन मार्क्स की कवरेज होगी ही होगी। मिनिमम, मिनिमम कहा था, यानी कि इससे ज़्यादा की भी कवरेज हो सकती है। और मैंने कहा था यहाँ पे including descriptive questions and MCQs, मतलब सारी चीज़ें इंक्लूड करके इन चैप्टर के बेसिस पे हमारे एग्जाम में मिनिमम एट टू नाइन मार्क्स की कवरेज होगी ही होगी, ठीक है ना। और मैंने यहाँ पे will word use किया था और ऐसा कहा था कि ऐसा होगा ही होगा। मैंने ये चीज़ बहुत श्योरिटी से की थी, ठीक है ना। तो उसके अकॉर्डिंगली आज जो एग्ज़ाम हुआ है सर, इन चैप्टर के बेसिस पे अगर आप एग्ज़ाम के साथ कंपेयर करेंगे तो एट टू नाइन मार्क्स से ज़्यादा की ही कवरेज हुई है, आप यहाँ पे कंपेयर कर सकते हैं, ठीक है ना। तो जो हमने कहा था वो ही एज it is हुआ है। मैंने मिनिमम कहा था, यानी कि ये कहा था इससे ज़्यादा की भी कवरेज हो सकती है, तो इससे ज़्यादा की ही कवरेज हुई है आज के एग्ज़ाम में, आप कंपेयर कर सकते हैं, ठीक है ना। तो जो हमने यहाँ पे कहा था सर एग्ज़ाम में बिल्कुल एज it is वही चीज़ हुई है। तो ये जो हमारे यहाँ पे स्पेशल टिप्स हैं ये स्टूडेंट्स की बहुत ज़्यादा हेल्प कर रहे हैं। हमने सर Accounts के रिगार्डिंग में भी स्पेशल टिप प्रोवाइड किया था, तो Accounts में भी वैसा हुआ। इवन Law के रिगार्डिंग में भी किया था, Law में भी वैसा हुआ, Costing में भी वैसा हुआ सर, Taxation में भी वैसा हुआ, Advanced Accounts में भी वैसा हुआ, इवन Audit में भी वैसा हुआ, और आज सर EIS-SM में भी वैसा ही हुआ है, आप यहाँ पे देख सकते हैं, ठीक है ना। और ये सारी चीज़ें हमारे पास सभी सब्जेक्ट्स के रिगार्डिंग में जो हमने स्पेशल टिप्स दिए थे ना, ये ओपनली हमारे WhatsApp के चैनल पे अवेलेबल है बच्चे, आप वहाँ पे कंपेयर भी कर सकते हैं सर। ये सारी चीज़ें ओपनली अवेलेबल है, आप क्रॉस चेक भी कर सकते हैं, खुली छूट है सर, आपको कोई दिक्कत नहीं है हमारी तरफ से। ये सारी चीज़ें एज it is हुई हैं जो हमने बताई थी, ठीक है ना।
तो हमारे स्पेशल टिप्स इतने ज़्यादा ज़बरदस्त होते हैं। अब ये सारी चीज़ें सर एज इट इज़ क्यों हो जाती हैं? बिकॉज बच्चे हमारा ना एनालिसिस बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होता है, हमारी रिसर्च बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होती है, इसी वजह से ये सारी चीज़ें एज इट इज़ हो जाती हैं, ठीक है ना। हम सर रिसर्च बहुत ज़्यादा करते हैं, हम सर एनालिसिस बहुत ज़्यादा करते हैं, इसी वजह से ये सारी चीज़ें एज इट इज़ एग्जाम में हो जाती हैं। सो इसीलिए मैं स्टूडेंट्स को हमेशा कहता हूँ, जो सर ऑथेंटिक चीज़ होती है ना, जो बिल्कुल आपके सामने ट्रस्टवर्दी चीज़ होती है, अब देखो ये सारी चीज़ें आपके सामने है, ठीक है ना, तो हमेशा उसी को फॉलो किया करो, ठीक है ना। जैसे कि जिन स्टूडेंट्स को ये स्पेशल टिप्स मिल रहे हैं तो उनकी तो बहुत ज़्यादा हेल्प हो रही है। देखो सारी चीज़ें मैं आपके सामने शो कर रहा हूँ, आप यहाँ पे ओपनली सारी चीज़ें अवेलेबल हैं, आप यहाँ पे कंपेयर कर सकते हैं, ठीक है ना। तो जो ऑथेंटिक चीज़ होती है ना, जो ट्रस्टवर्दी चीज़ होती है, जो आपके सामने दिखाई जाती है, हमेशा बच्चे उसी को फॉलो किया करो, ठीक है ना। अब जैसे कि अगर आप हमें फॉलो करना चाहते हैं तो ये हमारा ना व्हाट्सएप का चैनल है, तो इसका लिंक मैं आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहाँ पे हमें फॉलो कर सकते हैं, ठीक है ना। और जो हमारे अदर सोशल मीडिया हैं उनके लिंक भी मैं आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा, आप वहाँ पे भी हमें ज्वाइन और फॉलो कर सकते हैं, ठीक है ना। तो हम यहाँ पे सर ऑथेंटिक चीज़ें ही प्रोवाइड करते हैं, तो अगर आप इन सभी ऑथेंटिक चीज़ों को लेना चाहते हैं सर प्रॉपर, तो आप हमारे साथ जुड़े रहें। हमारे जितने सोशल मीडियाज़ हैं उनके लिंक्स मैं आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा, आप उनके थ्रू हमारे साथ ज़रूर जुड़े रहें, सो दैट इस तरीके के स्पेशल टिप्स और ऑथेंटिक चीज़ें आपको यहाँ पर मिल सके। सो यह है यहाँ पे चीज़। अब हम आते हैं सर हमारे CA INTER November 2023 EIS-SM के पेपर यहाँ पे क्विक रिव्यू में। तो सर इसका यहाँ पे हमारी तरफ से क्विक रिव्यू यही है कि जैसा हमने आपको डिकोड करके दिया था ना, एग्ज़ाम बिल्कुल वैसा ही आया है। तो जिन स्टूडेंट्स ने डिकोड वाली वीडियो देखी होगी तो उनको तो एग्ज़ाम में बहुत अच्छा लगा होगा। और ये डिकोड वाली वीडियो सर हमारी अभी भी इसी यूट्यूब के चैनल पे अवेलेबल है, आप उसके साथ जाके इवन कंपेयर भी कर सकते हैं, एग्ज़ाम को हमें कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है ना। तो जैसा हमने आपको डिकोड करके दिया था एग्ज़ाम बिल्कुल वैसा ही आया है। और जिन स्टूडेंट्स ने हमारी इंपॉर्टेंट लिस्ट को रेफर किया था तो उन स्टूडेंट्स का भी यही फीडबैक आया कि हमारी इंपॉर्टेंट लिस्ट से उनको एग्जाम में बहुत ज़्यादा हेल्प हुई है, ठीक है ना। और इवन जो हमने आपको यहाँ पे स्पेशल टिप दी थी तो उसके अकॉर्डिंगली तो मैंने आपको यहाँ पे दिखा ही दिया कि जो हमने यहाँ पे स्पेशल टिप में बताया था एग्जाम में बिल्कुल वही चीज़ हुई है, ठीक है ना। तो हमारी तरफ से यहाँ पे इसका क्विक रिव्यू यही है कि जैसा हमने आपको कहा था एग्ज़ाम बिल्कुल यहाँ पे वैसा ही आया है। सो अब हमारा यहाँ पे EIS-SM का एग्ज़ाम तो हो चुका है, तो अब मैं आपको यही कहूँगा कि ये एग्ज़ाम आपका जैसा भी हुआ ना, अब यहाँ पे इसको छोड़ दो, ठीक है ना। नेक्स्ट है हमारा FM-ECO, इसके ऊपर फोकस करो। अब सर ये जो हमारे पास FM-ECO है इसको आपने रिवाइज कैसे करना है ना, तो ये जो हमारा FM-ECO का एग्ज़ाम है यानी कि पेपर है, ये भी हमने सर डिकोड किया हुआ है।
इसकी वीडियो आपको हमारे इसी यूट्यूब के चैनल पे मिल जाएगी। अदरवाइज आप एक काम करें, हमारे इसी चैनल के ना प्लेलिस्ट में चले जाएं, वहाँ पे भी ये वीडियो हमने प्रोवाइड की हुई है, ठीक है ना। तो उस वीडियो में हमने ये FM-ECO का पूरा का पूरा पेपर यानी कि एग्जाम डिकोड किया हुआ है, तो आप वो वीडियो देख लें और उसी के अकॉर्डिंगली पूरी यहाँ पे रिवीजन करें, ठीक है ना। तो ये हो गया हमारा यहाँ पे FM-ECO का Revision Plan, ठीक है ना। और जो स्टूडेंट्स हमारी इंपॉर्टेंट लिस्ट को फॉलो कर रहे हैं तो बच्चे मैं आपको ये कहूँगा बस आप इसी के अकॉर्डिंगली काम करो और आपको कुछ चीज़ करने की ज़रूरत नहीं है, क्लियर है। और जो स्टूडेंट्स हमारी इंपॉर्टेंट लिस्ट को फॉलो करना चाहते हैं तो बच्चे हमारी इंपॉर्टेंट लिस्ट जो है CA INTER All 8 Subjects के रिगार्डिंग में अवेलेबल है, आपको मिले, मिलेगी हमारी Prabhjot Singh Classes पे, ठीक है ना। और इसकी जो डिटेल्स हैं वो मैंने एक वीडियो में प्रोवाइड की हुई है और उस वीडियो का लिंक मैं आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, क्लियर है। आप उस वीडियो को चेकआउट कर सकते हैं, क्लियर है। तो ये है यहाँ पे चीज़, जो स्टूडेंट्स हमारी इंपॉर्टेंट लिस्ट को फॉलो कर रहे हैं बस आप उसके अकॉर्डिंगली काम करें, ठीक है ना। तो अब मैं आपको यहाँ पे जाते जाते यही कहूँगा, EIS-SM का एग्ज़ाम हमारा यहाँ पे हो चुका है, अब जैसा भी हुआ ना अब इसको यहाँ पे छोड़ दो। नेक्स्ट है FM-ECO, उसके ऊपर फोकस करो और वो आपने कैसे करना है मैंने आपको सारी चीज़ें बता दी, ठीक है जी। सो अब हम यहाँ पे इस वीडियो को एंड करते हैं। तो thank you very much for watching this video.